दर्शक भी नमस्कार, मैं हूं आचार्य रामकृष्ण शास्त्री और आपका प्रिय यूट्यूब चैनल Astrologer Expert में आपका स्वागत है। जैसा कि मैं नित्य वीडियो लेकर आने के क्रम में आज पुनः उपस्थित हुआ हूं और शीघ्र आने वाले मकर संक्रांति, मकर संक्रांति एक हमारे हिंदू धर्म में हमारे जो शास्त्र विदित हैं इनमें मकर संक्रांति को बहुत अच्छा योग अथवा सूर्य का शक्ति का उदय का दिन अथवा सूर्य दक्षिणायन का जो प्रफुल्ल पावर होता है उसके दिन में भी माना जाता है। इसलिए मकर संक्रांति के दिन अगर कोई भी दाम्पत्य पुत्र प्राप्ति की कामना सिद्ध करना चाहते हैं तो उन्हें मकर संक्रांति के दिन जरूर ये विधि को फॉलो करना चाहिए। आपने इससे पहले भी मेरे वीडियो के माध्यम से आप लोगों ने देखे होंगे कि पुत्र प्राप्ति के लिए जो अन्य विधान जो मैंने बताया है उसमें बहुत सारे मित्रों को सफलता प्राप्त हुआ है, तो उससे देखकर हमें काफ़ी खुशी भी होती है। और जो मित्र हमारे से लगातार कांटेक्ट में रहते हैं तो उन्हें हमें मार्गदर्शन करने में भी एक प्रकार से हमें उत्साह बना रहता है। इसलिए जिसको भी सफलता अर्जित हो जाता है तो मैं आग्रह करता हूं कि वो भी कमेंट्स करें और जिसको निराशा है इस क्षेत्र से वो भी कमेंट्स करें। हमारे जो चैनल पे अगर अब तक नहीं है, अगर आप अभी पहले बार आए हैं, नए हैं अगर हमारे चैनल पे, तो उसको चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि हो सकता है एक बार वीडियो देखकर छोड़ दे, दोबारा आप हमारे वीडियो पे आएंगे अथवा नहीं आएंगे और आने वाले वीडियो हो सकता है आपके लिए इससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, तो इसलिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो जैसा आने वाला जो मकर संक्रांति है, मकर संक्रांति के दिन आपको क्या उपाय करना चाहिए, क्योंकि यह हस्बैंड वाइफ दोनों को मिलकर कर सकते हैं। जैसा कि मकर संक्रांति के दिन आप प्रातः उठे, स्नान ध्यान करके अपना निवृत्त हो जाएं और भगवान सूर्य नारायण को रक्त लाल सिंदूर डाल के अथवा लाल चंदन डाल के सूर्य नारायण को जल अर्पण करेंगे। ओम घृणी सूर्याय नमः जल अर्पण करें। जल अर्पण करने के बाद अपनी पूजा स्थान पर बैठ जाएं। हस्बैंड वाइफ दोनों, आपके पास भगवान विष्णु जी हो, लड्डू गोपाल हो, भोलेनाथ हो, भगवान गणेश जी हो, कोई भी हो, उनके सामने बैठकर जो भी आपने खिचड़ी वगैरह दान करने की परंपराएं हमारे पौराणिक ग्रंथों में भी विद्यमान है और हमारे पहले से चलता हुआ एक परंपरा अथवा रिवाज भी हमारा, तो वो भी लेकर आप वहाँ बैठ जाएं और भोलेनाथ के सामने अथवा जो भी आपके पास पुरुष देवता है उनके सामने बैठें और रोली से अथवा अष्टगंध से भोजपत्र लाएं। थोड़ी सी आप भोजपत्र लाके उसमें देवकी सुत गोविंद वासुदेव जगतपति देही मे तनयम कृष्ण त्वामहं शरणं गतः, या तो ये मंत्र लिखें या फिर ओम श्री कृष्णाय नमः ये मंत्र लिख के आप जो भी पुरुषजन्य देवता है उन्हें अच्छी तरीके से फोल्ड करें। फोल्ड करने के बाद उन देवताओं को नीचे आप उनको जो भोजपत्र है उनको आप नीचे दबा दें। भोजपत्र को दबाकर मूर्ति हुई उसके ऊपर रख दें। नित्य प्रातः शाम दोनों समय घर में दियाबत्ती जैसा नॉर्मल होता हो, अगर नहीं भी करते हैं तो आप नित्य आपको दियाबत्ती करना है। ये आपको एक महीना निरंतर आप पूजा करना है घर में।
दिया बत्ती करें और प्रातः शाम के समय दोनों समय उन्हीं देवता के सामने जाकर अगर भगवान गणेश जी हैं तो गणेश जी को प्रमाण प्रणाम करें। जो कामना अपनी वहाँ लिखे हैं कि जैसा पुत्र संतान प्राप्ति हो, यशस्वी हो, विद्यावान हो, ज्ञानवान हो, गुणवान हो, ये सभी क्रियाएं जो है उस पर जरूर अंकित करेंगे, लिखें। और लिखने के बाद आप रखकर प्रतिदिन आप प्रणाम करेंगे, धूप बत्ती से उनकी पूजन करेंगे। ये सब श्रद्धा अनुसार, उससे अलावा ज़्यादा करने की आवश्यकता नहीं है। हो सकता है तो एक महीने के समय ब्रह्मचारी का पालन करें, हो सकता है तो अगर आ, दूसरी बात, लहसुन प्याज हो गया अथवा जो तामसिक चीज़ है इनका सेवन ना करें। और भगवान श्री कृष्ण अथवा जो भी जिन भगवान के सामने अपने ये भोजपत्र रखे हैं अथवा नीचे दबा के रखे हैं उनका स्मरण आप सदैव करते रहें। एक महीने पूर्ण होने के बाद जैसा जिन भगवान को पूजन किया है इसी तरीके से खिचड़ी बनाएं। खिचड़ी बनाकर थोड़ी सी खिचड़ी बना के आप जो भी आ, आप जो कामना आपने रखा है उसके लिए सात कन्याओं को खिचड़ी का आ, मतलब उनको प्रसाद दें, खिचड़ी बनाकर उनको प्रसाद खिलाएं। और एक छोटा जो लड़का होगा किसी का अथवा बच्चा होगा उसे गोद में बिठाकर खिचड़ी खिलाएं और प्रार्थना करें भगवान श्री कृष्ण के कि प्रार्थना यह है कि आप हमारे गर्भ में पुत्र स्वरूप होकर हमारे गर्भ में आए, आपकी सदैव आपकी सेवा करूंगा। इस प्रकार की कामना आपको रखना है।